नमस्कार, स्वागत है आपका Rising India में। दोस्तों, क्या आपने इस प्रश्न पर विचार किया है कि एक दिन सूरज ना निकले तो क्या होगा? होगा ये कि पृथ्वी पर संपूर्ण जीवन 15 से 18 घंटे में समाप्त हो जाएगा। सूर्य ही हमारी ऊर्जा संबंधी आवश्यकताओं का सार्वभौमिक, सार्वकालिक और चिरकालिक स्रोत है। सूर्य के बिना पृथ्वी पर जीवन की कल्पना संभव ही नहीं है। सूर्य से ही मौसम और विज्ञान संचालित होते हैं। आप सभी ने सूर्यपुत्र कर्ण की कथा तो सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कर्ण थे सबसे बड़े सौर वैज्ञानिक और कर्ण के पास था सौर हथियारों का सबसे बड़ा जखीरा। हालाँकि हम इस वीडियो में उस पर चर्चा नहीं करेंगे, उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊँगा। दोस्तों, अब तो आप जान ही गए होंगे कि हमारे जीवन में सूर्य का कितना महत्व है। फिर भी हमारे देश में कुछ लोग सूर्य नमस्कार पर ऐतराज करते हैं। सोचिए, प्रश्न धर्म का नहीं अपितु जीवन का है। पहले जीवन की उत्पत्ति हुई, तब धर्म स्थापित हुआ, परंतु ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है कि कुछ लोग महज अपने संकीर्ण स्वार्थों के लिए समाज में धार्मिक वैमनस्य फैलाते हैं। लेकिन प्रत्येक समाज में हर समय इस प्रकार की नकारात्मक शक्ति विद्यमान होती है, कभी प्रकट रूप में तो कभी अदृश्य रूप में। तो आइए मिलकर मिटाएं नकारात्मकता को सकारात्मकता से और स्मरण करें ऊर्जा, शक्ति एवं जीवन के स्रोत सूर्यदेव का, जिनका उपासक है अपना भारत देश। परंतु क्या आप जानते हैं कहाँ है भारत का प्राचीनतम सूर्य मंदिर? जानने के लिए अंत तक देखिए वीडियो को। पर यदि आपने नहीं किया है अभी तक Rising India को सब्सक्राइब, तो ऐसे ही रोचक और ज्ञानवर्धक जानकारियों से भरे वीडियोस लगातार देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब करें Rising India को। सब्सक्रिप्शन के लिए रेड रंग के सब्सक्राइब के बटन को दबाएँ, जिसके बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। भारतवर्ष का सबसे प्राचीनतम सूर्य मंदिर देवभूमि उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले के अल्मोड़ा रानी के सड़क मार्ग पर कोसी कस्बे से महज तीन किलोमीटर की दूरी पर अधेली सुनार नामक गांव में समुद्र तल से 2116 मीटर की ऊंचाई पर अवस्थित है। कटारमल के इस ऐतिहासिक और पुरातात्विक भव्य एवं समृद्धिपूर्ण मंदिर का उत्तराखंड के स्थापत्य शिल्प में प्रमुख एवं महत्वपूर्ण स्थान है। यह स्मारक प्राचीन स्मारक तथा पुरातात्विक स्थल और अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के अधीन राष्ट्रीय महत्व का घोषित किया गया है। स्कन्दपुराण के मानसखंड में अड़तीसवें अध्याय में चौबीस श्लोकों में इस मंदिर का उल्लेख बड़ादित्य के नाम से किया गया है। यजुर्वेद के तैंतीसवें अध्याय में उनचालीसवें व चालीसवें मंत्र में बड़ादित्य का संदर्भ प्राप्त होता है, जिसमें कहा गया है, हे प्रकाशक, तुम सचमुच महान हो, तुम अविनाशी, सच और महान हो।
आपकी स्तुति लोग गाते हैं। आप सर्वाधिक श्रेष्ठ हो। हे सूर्य, आप यश के कारण हो, प्राणदाता, देवों में अग्रणी, सर्वव्यापी और अनुपमेय एवं तेजस्वी हो। इस मंदिर का निर्माण कत्यूरी वंशी कटारमल्ल देव ने किया था। इस मंदिर से तीन लघु अभिलेख मिले हैं। मंदिर वास्तुकला की एक लिपि के आधार पर कटारमल का राज्य ग्यारहवीं सदी ईस्वी के अंतिम दशक से बारहवीं सदी ईस्वी के प्रथम दशक के मध्य अनुमानित होता है। डोटी तथा अस्कोट राजावलियों में भी इस राजा का नामोल्लेख है। यह देव मंदिर मध्यकालीन छत्र रेखा प्रसादों की श्रेणी के अंतर्गत आता है। प्राचीन भारत में हिंदुओं में पाँच प्रकार की उपासना पद्धतियाँ प्रचलित थी, जिनको सौर, गणपत, शाक्ल, शैव और वैष्णव पद्धतियों के नाम से जाना जाता था, जिनके उपासक क्रमशः भगवान सूर्य, गणेश, देवी भगवती, शिव और भगवान विष्णु के नाना अवतारों को आराध्य मानकर साधना किया करते थे। ये पद्धतियाँ पंचभूतों के आधार पर मानवों की पंचधा प्रकृति को ध्यान में रखकर विकसित की गई थी, जिसमें पृथ्वी तत्व शिव से, जल तत्व गणेश से, तेज तत्व देवी से, वायु तत्व सूर्य से और आकाश तत्व भगवान विष्णु से संयुक्त थे। वैदिक काल में ही यह धारणा परिष्कृत हो चुकी थी कि नाना रूपों में प्रकट होने वाली सारी दैवी सत्ता वस्तुतः एक ही परम सत्य की उद्घाटिका है। इसलिए पंचधा उपासना पद्धतियों में अपने प्रधान आराध्य देव की उपासना के साथ ही सभी इतर देवी देवताओं को भी उसी रूप में मानकर उनकी पूजा की जाती थी। आज भी सभी शुभ कार्यों में गणेश जी का जिस प्रकार से प्रारंभिक स्तवन किया जाता है, उसी प्रकार सूर्य पूजा का भी उसमें यथास्थान महत्व रहता है। अपने दर्शकों की जानकारी के लिए बता दें कि बड़ादित्य के नाम से प्रसिद्ध कटारमल सूर्य मंदिर पूर्वाभिमुख है। उदित होते ही सूर्य की किरणें गर्भगृह में स्थित प्रधान मूर्ति उद्येच वेशधारी सूर्य पर पड़ती है। कुमाऊं क्षेत्र के विशालतम और ऊँचे मंदिरों में से एक यह मंदिर संभवतः कत्यूरी नरेश कटारमल द्वारा निर्मित किया गया था, जो उस समय मध्य हिमालय क्षेत्र में शासन करते थे। यहाँ विभिन्न समूहों में लगभग 45 छोटे बड़े मंदिरों का निर्माण अलग अलग काल में किया गया है। मुख्य मंदिर की संरचना त्रिरथ है, जो वर्गाकार गर्भगृह के साथ नागर शैली के वक्ररेखी शिखर सहित निर्मित है, जबकि अंतराल व दोनों मंडप बाद में निर्मित किए गए हैं। वास्तु लक्षणों एवं स्तंभों पर उत्कीर्ण अभिलेखों के आधार पर मंदिर की तिथि तेरहवीं सदी ईस्वी रखी जा सकती है। गर्भगृह का प्रवेश द्वार उत्कीर्णित काष्ठ द्वारा निर्मित था, जो वर्तमान में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली की दीर्घा में सुरक्षित है।
सूर्य मंदिर कटारमल का निर्माण भले ही कत्यूरी काल में किया गया हो, परंतु सूर्य पूजा हेतु यह स्थान काफ़ी पहले से प्रयुक्त होता रहा। मानसखण्ड के अड़तीसवें अध्याय में ऋषियों द्वारा वेद व्यास जी से पूछे जाने पर कि सर्वप्रथम बड़ादित्य की पूजा किसने की और भगवान सूर्य अपने मंडल को छोड़कर इस भूमंडल पर क्यों प्रतिष्ठित हुए, इस प्रश्न के उत्तर में व्यास जी कहते हैं, सतयुग में कालनेमी नामक असुर देवों का विद्वेषी रहा। उसने ऋषियों के आश्रमों को उजाड़कर उनके साथ अत्याचार किया। इस राक्षस से त्रस्त होकर द्रोणागिरी, काशाय पर्वत तथा कज्जार पर्वत के निवासी ऋषि मुनि कौशिकी तट पर आए। उन्होंने रक्षा हेतु सूर्य की उपासना की। सूर्य देव ने तथास्तु कहकर अपने दिव्य तेज को पवित्र वटशिला पर स्थापित किया और इस क्षेत्र को कालनेमी राक्षस द्वारा प्रदत्त कष्टों से मुक्ति प्रदान की। यह वटशिला कटारमल के इस बड़ादित्य नामक तीर्थ स्थल पर आज भी प्रतिष्ठित है। कटारमल सूर्य मंदिर के मुख्य गर्भगृह में सूर्य की उदीच्य वेशधारी प्रतिमा है। सूर्य प्रतिमा के पृष्ठ भाग में सूर्य की शक्तिपीठ वट आदित्य स्थित है। मुख्य मंदिर में बाहर प्रतिष्ठित अन्य मंदिरों की मूर्तियों को भी स्थान दिया गया है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के संरक्षण में स्थित इस देवालय के उत्तर पूर्व से दक्षिण तक तीनों कोने सन 2000 से पूर्व जीर्णोद्धार किए जा चुके थे। सन 2004 के बाद दक्षिण पूर्व का शिखर भाग नवनिर्मित किया गया। अन्य जीर्णोद्धार कार्य भी यहाँ पर संपन्न किए गए। धौलपुर राजस्थान, भरतपुर आगरा उत्तर प्रदेश के कारीगरों ने इसका जीर्णोद्धार कर इसे पुनः अपने प्राचीनतम उत्कृष्ट रूप में ला खड़ा किया है। तो वहीं कटारमल गांव के बारे में यहाँ के स्थानीय जानकारों से ज्ञात होता है कि सूर्य मंदिर की स्थापना के बाद बेलवाल जाति के लोगों को पूजा अर्चना हेतु इस स्थान पर लाकर बसाया गया। सलाल क्षत्रिय व भंडारी जाति के लोग उनके साथ कार्यों हेतु नियुक्त रहे। कालांतर में जोशी तिवाड़ी जाति के लोग व्यवस्था आदि हेतु इस स्थान पर आए। मुख्यतः कटारमल गांव पूर्व में इस मंदिर से जुड़ी देवदासियों का ही गांव है। राजा द्वारा प्रदत्त की गई भूमि या गूंठ उन महिलाओं के नाम पर ही वंशानुगत चली आ रही है। इन्हीं के वंश से जुड़े नायक वर्तमान में बिष्ट कहलाना पसंद करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? Rising India को कमेंट करना ना भूलें। यदि पसंद आया आपको हमारा वीडियो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर करें हमारे वीडियो लिंक को अधिक से अधिक। अगले वीडियो में फिर होगी आपसे मुलाकात उत्तराखंड की किसी धार्मिक और सांस्कृतिक विशेषता के साथ।